एक हलचल भरे शहर के मध्य में विशाल अपार्टमेंट इमारतों की कतारों के बीच एक पुरानी, भूली हुई खिलौने की दुकान थी। इसके धुंधले चिन्ह पर मिस्टर Whittaker's Toy Emporium नाम अंकित था, लेकिन कुछ ही लोगों ने अंदर जाने की हिम्मत की, क्योंकि दुकान के मालिक का काफी समय पहले निधन हो चुका था, जिससे उसके खजाने धूल में मिल रहे थे। भूले हुए खिलौनों के बीच दुकान के कोने में एक अनोखी अलमारी रखी हुई थी। दिखने में साधारण, इसमें एक ऐसा रहस्य था जिसके बारे में बहुत कम लोगों को पता था, एक ऐसा रहस्य जो जल्द ही उन लोगों के जीवन को बदल देगा जो इस पर ठोकर खाएंगे। एक बरसात की दोपहर, एमिली और टॉम नाम के दो भाई बहन भारी बारिश से बचने के लिए आश्रय की तलाश में मिस्टर व्हिटेकर के खिलौना एम्पोरियम पर पहुंचे। धूल भरी अलमारियों और भूले हुए खिलौनों से आकर्षित होकर उन्होंने जल्द ही खुद को कोने में रहस्यमय अलमारी की ओर आकर्षित पाया। जैसे ही उन्होंने इसके दरवाजे खोले, उनका स्वागत एक चकाचौंध भरे दृश्य से हुआ, आश्चर्यों की एक लघु दुनिया, जहां जादू की झिलमिलाहट के साथ खिलौनों की आकृतियां जीवंत हो उठीं। आश्चर्यचकित होकर एमिली और टॉम ने छोटे छोटे शूरवीरों को ड्रैगन के साथ द्वंद्वयुद्ध करते हुए, बैलेरिना को सुंदर ढंग से समुद्री डाकू करते हुए और खिलौना सैनिकों को सही संरचना में मार्च करते हुए देखा। मंत्रमुग्ध शख्सियतों में सर रोलैंड नाम का एक बहादुर शूरवीर और क्लारा नाम की एक सुंदर बैलेरीना थी, जो खिलौने की दुकान की सीमा से बाहर निकलने और उससे परे की दुनिया का पता लगाने के लिए उत्सुक थे। अपने नए दोस्तों की मदद करने के लिए दृढ़ संकल्पित, एमिली और टॉम ने सर रोलैंड, क्लारा और अन्य खिलौनों की आकृतियों को जीवंत करने के लिए मंत्रमुग्ध अलमारी के जादू का उपयोग करते हुए एक साहसी साहसिक कार्य शुरू किया। साथ में उन्होंने शहर की हलचल भरी सड़कों पर यात्रा की, बाधाओं को पार किया और रास्ते में आने वाली चुनौतियों पर काबू पाया। लेकिन जैसे जैसे वे खिलौने की दुकान की सुरक्षा से आगे बढ़े, उन्हें जल्द ही एहसास हुआ कि उनकी नई आज़ादी की एक कीमत भी है। अंधेरी ताकतें छाया में छिप गईं, उनकी दुनिया को तोड़ने और उन्हें अराजकता में डुबाने की धमकी दे रही थी। साहस और दृढ़ संकल्प के साथ एमिली, टॉम, सर रोलैंड और क्लारा अंधेरे का सामना करने और अपनी लघु दुनिया को नुकसान से बचाने के लिए सेना में शामिल हो गए। बहादुरी और दोस्ती के माध्यम से उन्होंने पाया कि सबसे छोटा प्राणी भी दुनिया में बदलाव ला सकता है।
जैसे ही उनके साहसिक कार्य का सूर्य अस्त हुआ, एमिली और टॉम ने अपने मंत्रमुग्ध दोस्तों को विदाई दी, यह जानते हुए कि वे हमेशा उनके दिलों में जगह बनाए रखेंगे। और यद्यपि खिलौने की दुकान बाहर से अपरिवर्तित रही, इसकी दीवारों के भीतर जादू और आश्चर्य की एक दुनिया पनप रही थी, जो उन लोगों द्वारा खोजे जाने की प्रतीक्षा कर रही थी जो असंभव में विश्वास करने का साहस रखते थे।